वेलो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे सेडल पोईट के बारे में कि गेम थेयरी में से कैसे सेडल पोईट आइंड आउट करना है और उसकी क्या प्रोशीजर होती है तो चलिए सुरू करते हैं यान आप देख सकते हैं कि हमें एक मेट्रिक्स दिया हुआ है चाहां दि कि row में से minimum value हमें find out करनी है तो यहां पे row में से minimum value है minus 1 दूसरी वाली row में minimum value है 4 यह हमने row operation कर लिया अब column operation के बारम बात करता है कोलम में से हमें maximum value find करनी है तो यहां पे maximum value है 4 यहां पे maximum value है 5 यहां पे maximum value है 6 अब हमें saddle point के लिए हमें यह row operation और column operation में से common value find out करनी है मतलब कि यह जो यह वाली और यह वाली जो value मिली इसमें common value find out करनी है so जब हम common value find out करेंगे तो वह हमारा क्या होगा वह हमारा saddle point होगा so saddle point is equal to होगा हमारा 4 इस saddle point को हम value हम गेंपी कर सकते है ठीक है अब जब हमने saddle point मिलता है तो उसे हम stable game बोलेंगे और जिस problem में हमें saddle point नहीं मिलता उसे हम unstable game कहेंगे so thank you for watching